पूआ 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 जिले में रहेगा बलिया नगरी सहर और आसपास के इलाखों में रहेगा पहले जैसा लॉकडाउं सराग की दुकाने रहेंगी बंद। सभी को घरों से निकलना वर्जी थे डियाएं की अपील सभी अपने घरों में रहें सिफ जरूरी काम से ही बहां निकले घर से निकलते समय पहने मास्क वरना होगी एफाया दर्ज इस लॉकडाउं के दोरां घर घर जाकर होगी हर व्यक्ति की जाँश जियेम बलिया स्थी हरी प्रताप साही ने प्रैसवार्ता में दी जान करी सवाश एटी जाइट के लिए बलिया से पिंटू सिंग की रिपोर्ट चल्वन में 42 स्पेस अकेले बलिया नगर्चेत के हैं और बलिया नगर्चेत में बड़ी तेजी सी संख्या रोज बढ़ रही है इसको द्रिश्टिगत रखते हुए और चुकि अर्बन और डंस पापुलेशन है इसलिए यहां संक्रमण की संभावना और अधिक होने के द्रिश्टिगत रखते हुए जो बाजार खुल ले हैं उसमें बहुत कभी-कभी फिर हो जा रही है उससे संक्रमण बाजार के एकाद लोगों के संक्रमित होने के संक्रमण बाजार की जा रही है और इस दावरान डोटो जोट सर्वे करके संदेक के लोगों को फेज करके आइसुलेशन किया जाएगा जिससे इसका फैलाओ नगर शेत्र में यह बड़ा व्यान ग्रूप दारंग कर सकता है उससे रोटा जाए जाए जो है आज की रात दस जुलाई तक का है और इसके बाद जो इस्तती होगी उसके अनुसार इसको एक्स्टेंड या सिखल करने करवाई है यह ब्रूप वाले यह ब्रूप नबरी अच्छत के लोग है उनका है एक ब्यक्ति जो फुद अपना ही घर में अपना ही लाज कर रहा था उसकी ब्यथ होई वो सूचना होने पर तक पर उप से वहां सेंप्लिंग करा गया और चेक किया गया क्योंकि एक हम लोग ने बहुस्ता जनकर में की है कि अगर बहुत होती है तो पहले सेंपल करके टेस् दूसरा ब्यक्ति जो ब्यक्ति जो ब्यक्ति में था ब्यक्ति में ही उसकी का इलाज हुआ और ब्यक्ति में ही टेस्ट हुआ ब्यक्ति में ही ब्यक्ति है उसकी और आज रिलेज हुआ है बलिया की वह भी बलिया के जन्पत का रहता है चाहें वह तो कहीं हो बलिया के कोपे म इस लिए यहां का गिना पर जाना चली यहीं से गया भी तो इस तरह से पोबिए तो इस चेत्र में सराब की दुकाने नगरी ये चेत्र में और उसके आसपास जो भी जहां एक फुच्छो वाली क्लाउट के जा बन किया है झाली क्लाइं बन का चारी ये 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 बनागरी ये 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 कि दो